बस इतना ही था, एक ही पंच था इस एपिसोड के अंदर, और इसमें फाइटिंग सीन नहीं है। लेकिन फाइटिंग सीन के अलावा इस एपिसोड में और भी बहुत कुछ चीजें, बहुत ज्यादा डार्क एपिसोड लगा मुझे ये वाला। एक कैरेक्टर जो आपको स्टार्टिंग से यानी फर्स्ट सीजन से आपको दिखाया जा रहा है, आप उसके साथ कनेक्ट और बहुत हंसमुख है, मतलब बिल्कुल एकदम फनी वे में उसको आपके सामने रिप्रेजेंट किया गया। जब भी वो स्क्रीन पे आती तो मतलब कि आपके चेहरे पे स्माइल आ जाती, इतना अच्छे से रिप्रेजेंट करना उस कैरेक्टर को। फिर मतलब स्टार्टिंग से फर्स्ट सीजन से और उसको फोर्थ सीजन में इसके एट्थ एपिसोड में उसको मार देना, और कैसे उसको मार रहे हो तुम? सच कहूं यार, मेरे पास कोई भी ऐसा शब्द नहीं है मैं आप लोगों को ये बता पाऊं कि मुझे कितना ज्यादा बुरा लग रहा है कि साशा की जब डेथ होती है एपिसोड 8 के अंदर, यार कोई मतलब एक ऐसा वर्ड नहीं मिल रहा जिसे मैं आपको बता पाऊं कि मेरी अंदर की फीलिंग क्या है, मतलब मैं क्या महसूस कर रहा हूं इस वक्त कि जब साशा को गोली लगती है और वो मर जाती है। वैसे attack on titan जाना इसीलिए जाता है अपने खौफ के कारण कि यार जब हम जिससे कनेक्ट हो जाते हैं, जिस कनेक्ट, अ, करेक्टर से हम कनेक्ट हो जाते हैं, उसकी डेथ ये करने में बिल्कुल भी हिचकिचाता नहीं है। बट एट्थ एपिसोड में मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यार साशा की डेथ हो जाएगी, यार कोई और ले लेते यार, साशा के अलावा और भी तो थे, उनको कर लेते, मतलब उनको सेक्रीफाइस करवा देते, लेकिन साशा ही क्यों यार? इतना अच्छा एनिमे करेक्टर था यार वो, मतलब उसके चेहरे को देखकर इतना अच्छा सा लगता था। और अब, अब कैसे बताऊं यार वो चीज मैं आपको। तो अब इस एट्थ एपिसोड के बारे में अगर बात करूं, देखो कहानी में बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि यार इस वीडियो में रिव्यू नहीं है, ये स्पॉइलर हो सकते हैं क्योंकि इसके बारे में बात करने वाला हूं, कोई रिव्यू वाली नहीं है। तो जो भी इसको रिव्यू समझ के इस वीडियो को देख तो प्लीज यहीं रोक देना, बाद में मुझे कुछ मत कहना। तो एट्थ एपिसोड के अगर बारे में बात करूं तो इसमें बहुत सारे राज, हाँ बहुत सारे राज तो मतलब दो राज तो खुल ही जाते हैं। एक तो जेक यानी जो, अ, बीस्ट टाइटन है, शायद मैंने उसका नाम सही से लिया हो, जेक या जेक जो भी है, बीस्ट टाइटन, उसका पता चलता है। और साथ ही साथ एरन का बारे में पता चलता है कि एरन ने खुद ये प्लान बनाया था, उसने बाकियों को जानबूझ के इस प्लान के अंदर धकेला है। तो ये वाली चीजें जो इस इस एट्थ एपिसोड में पता चलती है। और लीवाई कहता भी है एरन को कि तेरा ट्रस्ट खत्म हो चुका है हम लोगों में। अब देखो यार एरन ऐसा क्यों हो गया, इतना बिहेवियर में उसका चेंज कैसे आ गया, उसने अकेले ये सब काम कैसे कर दिया और इतना वो खतरनाक कैसे बना, इसकी तो यार शायद धीरे धीरे जब एपिसोड आएंगे हमें पता चलता चलेगा। और एक जो नई चीज जो इसमें मुझे पता चली वो तो जेक, या फिर से मैं उसका नाम सही से ले रहा हूं, यानी बीस्ट टाइटन, जो इनके साथ मिला हुआ है, यानी पैराडाइज या पैराडीज जो आइलैंड के जो लोग हैं इनके साथ ये मिला हुआ है और इसने प्लानिंग कर रखी थी। अब ये वाली जो चीज मैंने देखी, एरन की सच्चाई का पता चला, जेक यानी जो बीस्ट टाइटन है उसका पता चला, तो यार ऐसा महसूस हुआ कि
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
क्यों हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, क्या रीजन थे, ये सारे के सारे सवाल एकदम से सामने आने लगते हैं। और जब पता चलता है कि यार सेकंड सीजन के अंदर जो सेकंड राउंड हुआ था बीस्ट टाइटन और लीवाई के बीच में, वो सिर्फ और सिर्फ एक एक्टिंग थी, दोनों लीवाई और ये बीस्ट टाइटन एक्टिंग कर रहे थे।
敵の総攻撃が来ます。
कहीं ना कहीं फील भी हुआ था क्या, क्योंकि उसमें जेक दिखाया नहीं गया था, उसने कोई मूवमेंट नहीं की थी। मतलब अब ये नहीं है कि मैं अपने आप को कोई तीस मार्क का बहुत समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है। मतलब थोड़ा बहुत ऐसी ऐसी टेंशन सी, मतलब ऐसी ख्याल आए थे मन के अंदर कि यार ये हिला क्यों नहीं ये इंसान, जब इसको मतलब मार रहा है वहां पे इसके कोई भी मूवमेंट नहीं दिखाई, तो वहां पर थोड़ी बहुत बट उसको इग्नोर कर दिया था मैंने। क्या सोचा यार ऐसे ही था, बट अब समझ में आया यार कि यार इनके साथ मिला हुआ है। अब बहुत सारे सवाल फिर यहाँ पर खड़े हो जाते हैं। चलो अब ये फाइनल सीजन चल रहा है तो बहुत सारे जो सवाल खड़े हो रहे हैं उनके सारे जवाब तो हमें मिल ही जाएंगे। और अब साथ ही साथ पता चल जाता है फाल्को और गाबी को कि भी हाँ भाई इनको पता चलता है कि जेक यानी बीस्ट टाइटन इनके साथ मिला हुआ है, पैराडाइज आइलैंड के साथ लोगों के साथ मिला हुआ है। अब गाबी जो है वो एयरशिप पे आ चुकी है और इसी ने साशा को मारा है। और इसके ऊपर जैसे वो लोग टूट पड़ते हैं भाई साहब, वो एक हैवानियत उनकी देखता हूं तो मतलब बच्चों के ऊपर जिस तरीके से इन्होंने घुसे बरसाए यार, बहुत मतलब भयानक था यार। जो एट्थ एपिसोड मैंने देखा है इसमें जिस तरीके का ये एपिसोड बनाया गया है तो लग रहा है कि यार ये सीजन अब और ज्यादा डार्क होने वाला है। साशा की डेथ हो चुकी है एट्थ एपिसोड के अंदर, एरन का बिहेवियर में इतना ज्यादा चेंजेस आ चुके हैं, बीस्ट टाइटन का इन लोगों के साथ मिला होना और उनका एक प्लानिंग बनाना, तो ऐसा फील हो रहा है कि यार आने वाले टाइम में ये तो और ज्यादा डार्क होने वाला है। देखो खुशी की बात यह है कि इसमें हमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ रहा कि हाँ भी जो हम जो विट स्टूडियो ने जो हमारे सामने attack on titan के जो तीन सीजन रिप्रेजेंट किए थे, मापा स्टूडियो ने बहुत अच्छे से काम किया। उसके एनिमेशन की बात कर लो या जो साउंड क्वालिटी है वो ए टू जेड इन्होंने बहुत अच्छे से हमारे सामने रिप्रेजेंट किया है। उसके लिए यार मापा स्टूडियो को thanks कहना तो बनता ही है। बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। अगर आप लोगों ने यह एपिसोड देख लिया है तो प्लीज अपने विचार जो भी आप साशा के बारे में सोचते हैं, आपको उस वक्त कैसा फील हुआ जब उसको गोली लगी और उसकी डेथ हुई, तो अपने विचार प्लीज मेरे साथ शेयर करें, और जिन्होंने नहीं देखा यार जाकर देखो, तुम दुनिया की खूबसूरत एनिमे मिस कर रहे हो। तो बस बस बहुत हुआ आज के लिए। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।